नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं surendermohanpathak ji द्वारा लिखा गया vimalseries का एक और मज़ेदार उपन्यास, HAJAR HATH।
Part four.
जैसा कि पूर्व निर्धारित था, सुमन मंदिर के प्रवेश द्वार की सीढ़ियों के सामने मौजूद थी। विमल उसके करीब पहुंचा। सुमन ने उसका अभिवादन किया। सब ठीक से याद है? विमल बोला। सुमन ने सहमति में सिर हिलाया। एक बार फिर दोहरा देता हूँ, गौर से सुन। ठीक है। दो मिनट उसने विमल का मोनोलॉग सुना। फिर पैदल चलते वो दोनों करीब ही स्थित कनॉट प्लेस थाने पहुंचे। अशरफ जो कि विमल के साथ आया था, उनके पीछे पीछे टैक्सी चलाता थाने पहुंचा। विमल के संकेत पर उसने थाने के कंपाउंड में टैक्सी खड़ी कर दी और उसी में बैठा रहा। ड्यूटी ऑफिसर के माध्यम से विमल और सुमन एसएचओ के ऑफिस में पहुंचे। अभिवादनों के आदान प्रदान के बाद विमल बोला, मेरा नाम अरविंद कौल है, ये सुमन है, हम ट्रंक के सिलसिले में यहाँ आए हैं। कौन सा ट्रंक? जानबूझकर अनजान बनता एसएचओ बोला। सात लाख की रकम वाला वो ट्रंक जिसकी आज अखबारों में खबर छपी है। वो ट्रंक कल शाम इनकी नादानी से टैक्सी में रह गया था। खबर अखबारों में छपी है, उसे पढ़कर कोई भी नौजवान लड़की उसकी क्लेमेंट बन सकती है। दुरुस्त फरमाया आपने। तो जिस टैक्सी ड्राइवर की टैक्सी में ट्रंक रह गया था वो इस वक्त बाहर मौजूद है। कैसे पहुंच गया? मैं तलाश करके लाया। वो अपने कल शाम के पैसेंजर की शिनाख्त कर सकता है। आपने पटा लिया होगा उसे। किस लिए? ताकि वो आपके कहे किसी भी गलत लड़की की शिनाख्त कर दे। उसे क्या फायदा? कोई फायदा आपने सुझाया होगा, कोई लालच दिया होगा उसे, रकम में कोई हिस्सेदारी मुकर्रर की होगी उसकी। उस रकम में जो कि ट्रंक में है, जाहिर है वो उस रकम में हिस्सेदार बनने की सोचेगा जो कि कल पूरी की पूरी उसके कब्जे में थी, जिसकी वो चाहता तो किसी को हवा भी ना लगने देता। ऐसे चो पकाया। ऐसा कहकर आप उसकी ईमानदारी पर थूक रहे हैं जनाब। कहाँ है वो? बाहर कंपाउंड में अपनी टैक्सी में बैठा है। एक हवलदार को भेजकर उसने अशरफ को बुलवाया। इस मेम साहब को पहचानते हो? एसएचओ उसे घूरता हुआ बोला। हाँ साहब, तत्काल अशरफ तत्पर स्वर में बोला। ये वही है जो कल शाम मेरी टैक्सी में सवार थी, जो अपना ट्रंक मेरी टैक्सी में भूल गई थी। पक्की बात? जी हाँ। कहाँ उतरी थी ये? मेरीना होटल के सामने। इन्होंने मुझे भाड़ा चुकता कर दिया था और दस मिनट इंतजार करने को कहा था। दस मिनट में ये नहीं लौटी थी तो मैं वहां से रवाना हो गया था। तब मुझे पता लगा था कि ये पीछे अपना ट्रंक छोड़ गई थी। कैसे मालूम है कि ट्रंक इन्होंने छोड़ा था? क्या पता ट्रंक इनसे पहले तुम्हारी टैक्सी में सवार हुए पैसेंजर का हो।
ऐसा होता तो इनकी जगह वो पैसेंजर यहाँ हाजिरी भर रहा होता। एसएचओ हकबकाया। और फिर मैंने इन्हें इन्हें उस ट्रंक के साथ मेरी टैक्सी में सवार होते देखा था। अखबार के दफ्तर क्यों पहुंच गए? सीधे थाने क्यों ना आए? साहब, अशरफ की आंखों में धूर्तता की चमक आई और गायब हुई। तब मेरी छापे में फोटो कैसे छपती? बस यही वजह थी। मैं पुलिस वालों का खौफ खाता हूँ, थाने अकेले आने से डर गया था। एसएचओ कुछ क्षण अशरफ को घूरता रहा, फिर सुमन की तरफ आकर्षित हुआ। आप मेरीना क्यों गई थी? मुझे वहां एक सहेली से मिलना था। वो मिली? नहीं। सहेली का इंतजार दस मिनट से तो ज्यादा ही किया होगा, क्योंकि कम किया होता तो ये अभी टैक्सी में बैठा आपके लौटने का इंतजार कर रहा होता। मैंने बीस मिनट इंतजार किया था। ये कब सूझा था कि ट्रंक टैक्सी में रह गया था? जब मैं केजी मार्ग पर पहुंची थी, जहां की गैलेक्सी ट्रेडिंग कॉरपोरेशन का ऑफिस है, जहां की ये ट्रंक मैंने पहुंचाना था। आपने तभी थाने का रुख क्यों न किया? क्योंकि मुझे इस टैक्सी ड्राइवर के मॉडल टाउन मेरे घर लौटने की उम्मीद थी, जहां से कि इसने मुझे टैक्सी में बिठाया था। तूने? एसएचओ फिर अशरफ की तरफ घूमा। ऐसा क्यों न किया? क्योंकि, अशरफ बड़ी मासूमियत से बोला, मुझे याद नहीं रहा था कि इन्हें मैंने कहाँ से बिठाया था। क्या? सारा दिन पैसेंजर ढोता हूँ साहब, क्या याद रहता है कि कौन किधर से बैठा? लेकिन ये याद रहता है कि कौन किधर उतरा। वो भी नहीं याद रहता। ये मैडम इसलिए याद रही क्योंकि कोई और सवारी उठाने से पहले ही मेरी ट्रंक पर निगाह पड़ गई थी। इन्हें ढूंढने की कोशिश क्यों नहीं की? की, बराबर की। मेरीना के रिसेप्शन से जाकर दरियाफ्त किया। कनॉट प्लेस के सारे आउटर, इनर और मिडल सर्कल में टैक्सी लेकर खूब गोल गोल घूमा, लेकिन ये मुझे कहीं दिखाई न दी। तभी इनसे नाउम्मीद होकर मैंने हिंदुस्तान टाइम के दफ्तर का रुख किया था। क्योंकि तुझे अखबार में फोटो छपवाने का शौक था। हाँ साहब, बाहर जाके बैठ। अशरफ सलाम करके वहां से रुखसत हो गया। आप? एसएचओ सुमन से संबोधित हुआ। गायब ख्याल ज्यादा है या लापरवाह ज्यादा है? जी, सुमन सक पकाई सी बोली। इतनी बड़ी रकम के मामले में आपने ये जिम्मेदारी दिखाई कि उसे टैक्सी में छोड़कर चल दी। जवाब देने की जगह सुमन रोने लगी। विमल ने उसका कंधा थपथपाकर उसे तसल्ली दिया। रकम का क्या किस्सा है? एसएचओ बोला। इतनी बड़ी रकम आपके पास क्यों थी? भाई साहब ने दी थी। विमल की तरफ संकेत करती सुमन रुआंसे स्वर में बोली। एसएचओ विमल की तरफ घूमा। रकम गैलेक्सी ट्रेडिंग कॉरपोरेशन की है, विमल बोला, जहां की मैं अकाउंटेंट की नौकरी करता हूँ। ये मेरा विजिटिंग कार्ड, ये मेरा I card.
एसएचओ ने एक सरसरी निगाह दोनों चीजों पर डाली। इतनी बड़ी रकम आपके पास भी क्यों थी? वो बोला, क्योंकि मैं अकाउंटेंट हूँ, क्योंकि ऐसी, इससे बड़ी, इससे कई बड़ी रकमें ढोना मेरी नौकरी का हिस्सा है। आपकी नौकरी में यह आपकी सहायक है? जी नहीं। तो कल दोपहर बाद एकाएक मेरी तबीयत खराब हो गई थी। मैंने यह रकम मॉडल टाउन के ही गैलेक्सी के एक डीलर से कलेक्ट की थी, लेकिन तबीयत खराब हो जाने की वजह से मैं गैलेक्सी जाने की जगह रकम के साथ घर लौट आया था। आप मॉडल टाउन में रहते हो? जी हाँ, डी नाइन में। ये आपके साथ रहती है? जी हाँ। सगी बहन है ये आपकी? जी नहीं, मुंह बोली, इस दुनिया में इसका कोई नहीं, इसलिए हमारे साथ रहती है। रकम आपने इन्हें क्यों दी? गैलेक्सी के ऑफिस में पहुंचाने को दी। ये जनपद पर एमटीएनएल के ट्रंक एक्सचेंज में ऑपरेटर की नौकरी करती हैं। कल इसकी रात की ड्यूटी थी, ये उधर जा रही थी, इसलिए रकम को गैलेक्सी पहुंचाने के लिए ट्रंक मैंने इसे सौंप दिया था। बड़े अच्छे तरीके से जिम्मेदारी निभाई इन्होंने अपनी। उसमें मेरी भी गलती थी। क्या? मैंने इसे ये नहीं बताया था कि ट्रंक में इतनी बड़ी रकम थी। मैंने सिर्फ ट्रंक को ले जाकर गैलेक्सी के दफ्तर में छोड़ आने के लिए कहा था। गैलेक्सी का दफ्तर रात को भी खुलता है? जी नहीं, लेकिन कुछ स्टाफ रात नौ बजे तक बैठता है। हम्म, तो ये रकम उस कंपनी की है जिसमें कि आप अकाउंटेंट हैं? जी हाँ। वहां से इस बात की तस्दीक होगी? यकीनन होगी। गैलेक्सी के मालिक शिवशंकर शुक्ला इस वक्त तक ऑफिस पहुंच चुके होंगे। आप फोन पर उनसे बात कर सकते हैं। आप कीजिए। एसएचओ मेज पर पड़े दो टेलीफोनों में से एक उनकी तरफ सरकाता हुआ बोला, और उन्हें यहाँ बुलाइए। विमल ने फोन किया। पांच मिनट में शुक्ला थाने पहुंच गया। क्या बात है? उसने विमल से पूछा। विमल ने बताया, रकम गैलेक्सी की है। शुक्ला रौब से बोला, उसकी बाबत कैसे भी कोई तसल्ली करनी है मेरे से कीजिए। मेरे अकाउंटेंट कॉल की बाबत कैसे भी कोई तसल्ली करनी है मेरे से कीजिए। कोई खाना पूरी करनी है तो कीजिए और रकम मुझे सौंपिए। आपको, इस लड़की को, मेरे अकाउंटेंट को, किसी को भी। एसएचओ खामोश रहा। कम ऑन, शुक्ला उतावले स्वर में बोला, snap out of it. I don't have all day for this petty matter. This is not a petty matter, SHO तीखे स्वर में बोला। It is. रकम थाने पहुंच गई तो ये आपकी नहीं हो गई। आप सिर्फ कस्टोडियन है इस रकम के। मौजूदा हालात में आपकी कस्टडी की अब जरूरत नहीं रही, इसलिए वापस कीजिए इसे। लेकिन एसीपी कौन है आजकल यहाँ? पहले तो सक्सेना साहब थे, अब भी वही है, लेकिन जहां तक मुझे याद पड़ता है इसी थाने में बैठते हैं। जी हाँ, लेकिन सक्सेना इज माई फ्रेंड. इस डिस्ट्रिक्ट का डीसीपी मनोहर लाल भी मेरा फ्रेंड है। Come Kaul, come young lady, let's not waste time here, we will speak to ACP.
उसकी कोई ज़रूरत नहीं। And if found necessary to DCP, even to commissioner himself. बोला ना, उसकी कोई ज़रूरत नहीं। Then dispense with the red tape mister inspector. I told you I am a busy man. आप जा सकते हैं, जो खाना पूरी करनी है वो हम आपके अकाउंटेंट से करा लेंगे। That's more like it. Thank you very much call sir. Vimal तत्पर स्वर में बोला। फारिग होकर रकम के साथ सीधे ऑफिस पहुंचना। Yes sir. दोबारा कभी ऐसी कंपनी की रकम आगे अपने किसी सगे संबंधी को सौंपी तो मुझे तुम्हें डिसमिस करना पड़ेगा। दोबारा ऐसी गलती नहीं होगी sir. Galaxy has employed you, not your family. I understand sir. You better do. शान के साथ चलता शुक्ला वहां से रुखसत हो गया। सुपुर्दगी की कार्यवाही सब इंस्पेक्टर करेगा। एसएचओ घंटी बजाता बोला। दस मिनट लगेंगे। कोई बात नहीं, विमल बोला। घंटी के जवाब में हवलदार आया तो उसने सुमन को सब इंस्पेक्टर के पास भेज दिया। पीछे एसएचओ और विमल अकेले रह गए। तुम्हारी नौकरी जाते जाते बची, एसएचओ हंसता हुआ बोला। वो तो है, विमल भी हंसा। बड़ी रकम का मामला है। वो भी है। इस बात पर इधर के लोगों का कोई चाय पानी होना चाहिए। शुक्ला साहब के सामने बोलना था। एक ही बात है, और फिर क्या पता वो बड़े साहबान के एएसपी डीसीपी के चाय पानी में ही विश्वास रखते हो। क्या चाहते हो? एसएचओ ने दोनों हाथों की सारी उंगलियां उसके सामने फैलाई। विमल ने एक आह सी भरी और धीरे से बोला, कुत्ता राज बिठा लिए मुड़ चक्की चट्टे। क्या? इंस्पेक्टर उसे घूरता हुआ बोला। क्या कहा? कुछ नहीं। विमल ने सौ सौ के नोटों की एक गड्डी अपने बैग से निकालकर उसके सामने मेज पर डाल दी। कोई और सेवा? इतनी काफी है, एसएचओ संतुष्ट स्वर में बोला। फिर पलक झपकते गड्डी मेज पर से गायब हो गई। मायाराम कश्मीरी गेट पहुंचा तो उसने पंत को चाल के सामने राहदारी में चहलकदमी करता पाया। कहाँ चले गए थे सवेरे सवेरे उस्ताद जी? पंत अजरत से बोला। ऐसे ही जरा हवा खाने गया था, मायाराम अनमने स्वर में बोला। टैक्सी पर? तू जानता है मैं चल नहीं सकता। ऐसे अकेले तो पहले कभी कहीं नहीं गए। वो चिट्ठी जो तू कुरियर वाला बन के नीलम को पहुंचा के आया था, क्या हुआ उसे? कैसे पहुंचाई थी? बंद का बंद लिफाफा दे आया था उसे? और क्या करता, खोलकर पड़ी रही। लो, मेरे सामने तो तुमने वो चिट्ठी टाइप की थी। तुम टाइप कर रहे थे और मैं तुम्हारे सिरहाने खड़ा पढ़ रहा था। क्या भूल गए? नहीं, भूला तो नहीं, पर सोचा शायद कोई खास बात फिर से पढ़ने का मन कराया हो। क्या खास बात? या दुरुस्त करने का? अरे क्या बात, तू बता। उस्ताद जी क्यों खामखा पहेलियां बुझा रहे हो? मायाराम खामोश रहा। एकाएक तुम्हारे तेवर बहुत बदले बदले नजर आने लगे हैं। उस्ताद जी साफ बोलो, क्या है तुम्हारे मन में?
लड़के, मैंने उम्र भर कुल जहान को धोखा दिया है, अब इस उम्र में कोई मुझे धोखा दे, ये मुझे क्यों कर बर्दाश्त होगा? कौन धोखा दे रहा है तुम्हें? अक्लमंद को इशारा ही काफी होता है। वो औरत? तुम्हारा मतलब है उसकी मजाल हो गई तुम्हें धोखा देने की? उसकी कैसे हो जाएगी? गर्दन नहीं मरोड़ दूंगा। तो तो और कौन धोखा दे रहा है? सोच समझ। अरे कुछ समझाओ तो समझो ना। बाजू हट, मुझे अपने पोर्शन में जाने दे, खड़ा खड़ा थक गया हूं। पंत एक तरफ हटा। मायाराम बैसाखिया ठकठकाता अपने पोर्शन की ओर बढ़ चला। नेत्र सिकोड़े पंत उसे जाता देखता रहा। फिर कुछ सोचकर वो भी उसके पीछे पीछे चल दिया। मायाराम दरवाजे का ताला खोलकर भीतर दाखिल हुआ तो उसने भी उसके पीछे भीतर कदम डाला। क्या है? मायाराम रूखे स्वर में बोला। उस्ताद जी, ऐसे बेएतबारी से काम नहीं चलता। किसने कहा बेएतबारी की बाबत कुछ? हर बात मुंह जबानी ही नहीं कहनी पड़ती। देख, मैं थका हुआ हूँ, मेरा दिमाग ना चाट, मुझे आराम करने दे। क्यों थके हुए हो सवेरे सवेरे, कहाँ गए थे? मायाराम ने जवाब न दिया। अच्छा, अब आगे की बात तो बोलो। आगे की क्या बोलूं? आगे क्या प्रोग्राम है? वो औरत थाने से माल निकलवा लेगी? क्या पता निकलवा लेगी या नहीं निकलवा लेगी, शाम को पता करेंगे। वो सुबह दूसरी लड़की को थाने भेजने को बोल रही थी, इतना तो पता करना था कि उसने ऐसा किया या नहीं। वो भी शाम को पता करेंगे। अब तू यहाँ से जा ताकि मैं आराम कर सकूं। चेहरे पर असंतोष और झुंझलाहट के भाव लिए पंत वहां से टला। मायाराम के मिजाज में एकाएक आई तब्दीली उसकी समझ से बाहर थी। सुमन मॉडल टाउन पहुंची। उसने एक विजेता के से भाव से नीलम को ट्रंक दिखाया। मिल गया? नीलम हैरानी से बोली। और क्या? सुमन शान से बोली। इतनी आसानी से? आसानी से तो नहीं, उस टैक्सी ड्राइवर ने मेरी शिनाख्त की तभी मिला। वो वहां था, इत्तेफाक से मेरी मौजूदगी में पहुंच गया था। ये तो कमाल हो गया। ऊपर से थानेदार शरीफ था, भला था, आम पुलिसियों जैसा नहीं था। उसने रकम की बाबत कोई सवाल न किया? किया। तो तूने क्या जवाब दिया? मैंने कहा कि गोल मार्केट की कोविल हाउसिंग सोसाइटी में मेरी माँ का छोड़ा एक फ्लैट था जिसकी कि मुझे ज़रूरत नहीं थी, इसलिए मैं उसे बेच रही थी और वो फ्लैट की एडवांस पेमेंट थी। उसने खरीदार की बाबत सवाल न किया? किया। मैंने प्रदीप का नाम ले लिया कि वो ही खरीदार था। प्रदीप से नीलम भली भांति परिचित थी। ओह, वो प्रदीप को फोन करता तो? उसने नहीं किया था, लेकिन करता तो? करता तो माकूल जवाब मिलता, क्योंकि प्रदीप को जवाब की बाबत सब समझा कर ही मैं थाने गई थी। ओ सुमन, तूने तो कमाल कर दिया।
अपने आप ही हो गया। रकम चौकस है? हाँ, थाने वाले ने मुझे सौंपने से पहले मेरे सामने गिनी थी। ओह, लेकिन मैंने तो इस ट्रंक में पांच लाख रुपए रखे थे। दो थाने वालों ने अपनी तरफ से मिला दिए होंगे। मजाक मत कर, आप भी छोड़ो ये किस्सा। कोई खाना वाना बनाया हो तो बोलो, भूख से जान निकल रही है। उस विषय पर नीलम फिर न बोली। हरिदत्त पंत मायाराम के व्यवहार से बहुत नाखुश था। सारा दिन पंत इसी बाबत सोचता रहा था कि क्यों एकाएक मायाराम उससे इशारों वाली जुबान बोलने लगा था। इतना वो बखूबी समझ सकता था कि उसकी शिकायत, उसकी रंजिश का मरकज वो रकम थी जो पता नहीं कैसे पांच से सात लाख हो गई थी। उसने मायाराम का ये इशारा भी देर सबेर समझा था कि रकम में हुए रहस्यपूर्ण इजाफे के पीछे उसे शक था कि उसका हाथ था और यह कि वो किसी तरीके से अतिरिक्त रकम को खुद पार कर जाने का इरादा रखता था, जो कि झूठ था, जो कि बेबुनियाद झूठ था। अब उसके दिल से बार बार आवाज उठने लगी थी कि मायाराम से उसकी जुगलबंदी लंबी नहीं चलने वाली थी। सवा दो लाख की जो रकम तीन किश्तों में उसे हासिल हो चुकी थी, उसमें अब कोई बात तरतीब इजाफा नहीं होने वाला था। उसे इस बात का अफसोस था कि नीलम नाम की उस औरत को ब्लैकमेल करने की जो बुनियाद थी, उस पर पूरा का पूरा कब्जा मायाराम का था। वो कोई ऐसा हथियार नहीं था जो कि जिस किसी के भी हाथ में आ जाता वो उसे इस्तेमाल कर लेता। वो बात न होती तो अब तक वो भी मायाराम को वैसे तेवर दिखा चुका होता जैसे कि अब मायाराम उसे दिखा रहा था। अब कैसे वो अपनी तरफ से मायाराम का मन साफ करे? कोई सीधी बात तो वो करता ही नहीं था। वो तो इशारों की जुबान बोलता था, जिसे समझने की कोशिश में वो कोई गलत मतलब निकालता तो रंजिश और बढ़ती, सही मतलब निकालता तो मायाराम शेर हो जाता और कहता कि देखा, मैं ना कहता था। शाम को एक बार फिर उसने उस्ताद जी का मिजाज भांपने का फैसला किया। वो उसके पास पहुंचा। उसने मायाराम को एक हाथ में शीशा और दूसरे हाथ में कैंची लिए बड़े यत्न से अपनी दाढ़ी तराशते पाया। कहाँ की तैयारी है उस्ताद जी? वो मीठे स्वर में बोला। तफरी की, मायाराम बोला। कल नहीं जा सके इसलिए उतावले हो रहे हो। यही बात है, लेकिन अभी तो बहुत वक्त है, अभी तो दिन भी नहीं ढला। जल्दी तैयार हो जाने में कोई हर्ज है? नहीं तो हर्ज कैसा? तो फिर लगता है पहले कहीं और भी जाने का इरादा है। और कहाँ? आपको मालूम हो, आज मैंने एक ही जगह जाना है और वहां भी अपने टाइम पर ही जाऊंगा।
आते जाते इधर चक्कर लगाते रहना। वो किस लिए? तस्दीक के लिए कि टाइम के टाइम ही यहाँ से निकला। तौबा उस्ताद जी, पता नहीं क्यों एकाएक कोई और ही जुबान बोलने लगे हो। कैसे आया? पता करने आया था कि रकम की वापसी की बाबत मॉडल टाउन से कोई पूछताछ की या नहीं। अभी नहीं की। करो ना, ताकि सस्पेंस दूर हो। तू फिक्र न कर, मैं कर लूंगा। कब कर लोगे? बोला ना, कर लूंगा। कर ही तो नहीं चुके हो। क्या? पूछताछ भी और वसूली भी? मायाराम ने कैंची वाले हाथ को रोककर घूर कर उसे देखा। उसने पंत को विचलित होता न पाया तो बोला, मैं तेरे जैसा नहीं हूं। मैं कैसा हूं? अपने दिल से पूछ। फिर लगे पहेलियां बुझाने। मायाराम खामोश रहा। उस्ताद जी, पंत एकाएक सख्ती से बोला, इशारेबाजी बहुत हो चुकी। कैसी इशारेबाजी? मायाराम बोला, तुम्हें पता है कैसी इशारेबाजी। अरे कैसी इशारेबाजी? तुम समझते हो चिट्ठी में पांच को सात मैंने बनाया था। तुझे क्या पता है मैं क्या समझता हूँ? अब इतना भी नादान नहीं मैं। मायाराम खामोश रहा। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। पंत बोला, न करना सूझा, न सूझता तो करता। ठीक है फिर, जैसे तुम मेरे पर शक कर रहे हो वैसे मैं भी तो तुम्हारे पर शक कर सकता हूँ। तू शक कर सकता है, तू कौन सा शक कर सकता है? मैं भी तो सोच सकता हूँ कि चिट्ठी में पांच को सात तुमने बनाया। तेरा दिमाग खराब है। मुझे ऐसी हेरा फेरी की क्या जरूरत थी? मैं बड़ी रकम का तमन्नाई होता तो पहले ही बड़ी रकम ना लिख देता। पहले लिख लेते तो मुझे उसकी खबर होती, खबर होती तो मैं बड़ी रकम में हिस्सेदार होता, बात चुपचाप चल जाती। ट्रंक थाने ना पहुंच गया होता तो तुम सात लाख वसूलते और पांच लाख में हिस्सा बटाते, ऊपर के दो लाख साफ ही अकेले हड़प जाते। मायाराम भौचक्का सा उसका मुंह देखने लगा। इसे कहते हैं उल्टा चोर कोतवाल को डांटे। फिर वो विष भरे स्वर में बोला, अच्छा। पंत तिल मिलाया, ये मेरी शराफत है जो मैं तेरे साथ हिस्सा बटाता हूँ। मायाराम बोला, तो ये तेवर है? मायाराम खामोश रहा। खैरात नहीं देते हो उस्ताद जी, उजरत देते हो। साल भर तुम्हें लाश की तरह ढोया है मैंने, अभी भी ढो रहा हूँ। मैं ना होता तो चंडीगढ़ में पुलिस के हाथों तो पड़ते पड़ते पहले उस प्लॉट में ही पड़े दम तोड़ चुके होते, जहां कि तुम मुझे लुंज पुंज अपनी जिंदगी की आखिरी सांसें गिनते पड़े मिले थे। अपने मुर्दा जिस्म में जिंदगी की फूंक मारने वाले से ऐसी नाशुक्री बातें करोगे तो जहन्नुम में भी जगह नसीब नहीं होगी।
मैंने क्या नाशुक्री बात की है? दे नहीं रहा तुझे तेरा हिस्सा। दे रहे हो, लेकिन ऐसे दे रहे हो जैसे फांसी लग रही हो। वहम है तेरा। और फिर ये मेरी, सुना, मेरी शराफत है कि मुझे एक चौथाई का हिस्सा कबूल है, वरना क्यों होना चाहिए मेरा हिस्सा छोटा? क्यों नहीं होना चाहिए बराबर का हिस्सा? क्योंकि क्योंकि जेब में रखो अपनी क्योंकि, और मेरी सुनो, सुनो और गौर करो। क्या सुनूं? अरे जब मैंने तुम्हारे मुकर्रर किए छोटे हिस्से को खुशी से कबूल किया, तब मैंने पहले लालच न किया और बड़े हिस्से की मांग न की, तो अब भला क्यों लालच करूंगा, वो भी धोखे से, यार मारी करके। है इस बात का कोई जवाब तुम्हारे पास? मायाराम परे देखने लगा। मैंने तुम्हें उस्ताद कह दिया तो सच में ही उस्ताद समझने लगे अपने आप को। इत्तफाक से बात खुल गई तो अपनी करतूत मेरे मत्थे मरने पर आमादा हो गए। हरिदत्त, मैं कसम खाकर कहता हूँ, मैंने चिट्ठी में पांच को सात नहीं बनाया। मैं भी कसम खाकर कहता हूँ कि मैंने भी ऐसा नहीं किया। फिर क्या है, फिर बात खत्म हो गई। अरे दिल से खत्म करो तो खत्म हो गई ना। बात को टालने के लिए ऐसा कहा तो क्या कहा? मायाराम खामोश रहा। पंत कितनी ही देर अपलक उसे देखता रहा। ठीक है फिर, आखिरकार वो भुन भुनाता सा बोला, आगे जैसा प्रोग्राम हो बोल देना। वो यहाँ से बाहर निकल गया। अब उसका दिल गवाही देने लगा था कि मायाराम का नई रकम में उसके साथ पहले की तरह हिस्सा बटाने का कोई इरादा नहीं था। क्या वो रकम हासिल कर भी चुका हो सकता था? कैसे? वो उस औरत को या उस दूसरी लड़की को रकम के साथ वहां तलब कर सकता था या खुद मॉडल टाउन जा सकता था? सुबह गया तो था कहीं वो, क्या पता मॉडल टाउन ही गया हो। लेकिन वहां की निगरानी निगरानी वाली बात अब या उसे बेबुनियाद लगने लगी थी और या फिर उसे उसकी कल जैसी परवाह नहीं रही थी। अब क्या करे वो? उसकी अक्ल ने उसे यही जवाब दिया कि सबसे पहले तो उसे ये मालूम होना चाहिए था कि रकम की क्या पोजीशन थी। वो अभी थाने में ही थी या वो वापस मॉडल टाउन पहुंच चुकी थी। कैसे मालूम हो? तत्काल उसे एक तरकीब सूझी। वो चौल से बाहर निकला और एक करीबी पीसीओ पर पहुंचा। उसने डायरेक्टरी इंक्वायरी से कनॉट प्लेस थाने का नंबर दरियाफ्त किया और उस पर कॉल लगाई। दूसरी ओर से उत्तर मिला तो वो रौब से बोला, हिंदुस्तान टाइम्स से बोल रहे हैं, एसएचओ साहब से बात कराइए। एसएचओ साहब इस वक्त थाने में नहीं है, जवाब मिला। उनकी जगह जो भी कोई जिम्मेदार आदमी हो उससे बात कराइए। मेरे से कीजिए। आप कौन? Additional SHO. SHO साहब, चीफ एडिटर साहब जानना चाहते हैं कि सात लाख की जिस रकम की खबर हमारे आज के अखबार में छपी है उसकी क्या पोजीशन है।
वो रकम उसके मालिकान के सुपुर्द की जा चुकी है। अच्छा? जी हाँ, टैक्सी की वो पैसेंजर ही सुबह थाने पहुंच गई थी, जिससे कि वो रकम कल टैक्सी में छूट गई थी। मुनासिब शिनाख्त और सुपुर्दगी की कार्यवाही के बाद ट्रंक उसे सौंप दिया गया था। गुड, thank you SHO साहब। उसने रिसीवर वापस क्रेडल पर टांग दिया। यानी कि दोबारा हथियाई जाने के लिए रकम फिर सर्कुलेशन में थी। पांच की जगह सात लाख की रकम। मायाराम अभी अट्ठाईस लाख रुपए और बटोरने का जुगाड़ करे तो कहीं जाकर उसे इतनी रकम का हिस्सा मिले, वो भी तब जब उसकी नीयत न बदल जाए। क्यों न वो मायाराम से पहले उस रकम पर काबिज होने की कोशिश करे। मायाराम ने अगर झूठ नहीं बोला था तो आज तो उसका कुछ करने का इरादा मालूम नहीं होता था। आज तो उसका किसी हाई प्राइस कॉलगर्ल के पहलू में गर्क होने का ही वन पॉइंट प्रोग्राम मालूम होता था। कैसा अय्याश था कमबख्त। यही एक काम था जिस पर पैसा लौटाने में उसे कोई गुरेज नहीं होता था। क्या करे वो, क्या कदम उठाए वो मायाराम से पहले सात लाख की उस रकम पर काबिज होने के लिए? वो सोचने लगा। फिर धीरे धीरे एक योजना की रूपरेखा उसके जहन पर उभरने लगी। कॉल बेल बजी। नन्हे सूरज के पहलू में लेटी टीवी देखती नीलम उठकर खड़ी हुई। सूरज उस घड़ी गहरी नींद सो रहा था। सुमन उस वक्त घर में थी, लेकिन वो भी अपने बेडरूम में सोई पड़ी थी। टीवी की आवाज उसने बहुत धीमी की हुई थी ताकि सोने वालों की नींद में खलल न पड़ता। उसने रिमोट से टीवी को ऑफ किया और बाहर प्रवेश द्वार पर पहुंची। उसने दरवाजे को थोड़ा खोलकर बाहर झांका तो सामने उस शख्स को खड़ा पाया जो स्वयं को कुरियर सर्विस वाला बताकर वहां मायाराम की चिट्ठी पहुंचाने आया था और जिसका नाम मायाराम ने शायद हरिदत्त या श्रीदत्त पंत बताया था। क्या है? वो अप्रसन्न भाव से बोली। फिर कोई चिट्ठी लाए हो? नहीं, पंत धीरज से बोला, जुबानी संदेशा। क्या? भीतर आने दो। वहीं से बोलो, कोई देख लेगा। और फिर मैंने दो फिक्रों की बात नहीं कहनी, तुम्हें कुछ समझाना भी है। क्या समझाना है? ऐसे ही बोलो। रास्ता छोड़ो, नहीं तो। क्या नहीं तो? नहीं तो मैं जाता हूँ और जाकर उस्ताद जी को बोलता हूँ कि तुम्हारी उनका संदेशा सुनने में कोई दिलचस्पी नहीं। नीलम हिचकिचाई। मैं सिर्फ दो मिनट लूंगा। आओ, वो एक तरफ हटती हुई बोली। पंत उसके पहलू से गुजरा और उससे पहले ड्राइंग रूम में जाकर सोफे पर ढेर हो गया। नीलम उसके करीब पहुंची। उसने एक सशंक निगाह पिछले दरवाजे की ओर डाली और फिर बोली, क्या है? जो कहना है जल्दी कहो। मायाराम को मालूम है, पंत धीरे से बोला, कि रकम थाने से वापस यहाँ पहुंच गई है। तो तुमने रकम उसके पास पहुंचानी है। मैंने? हाँ, पिछली बार रकम किसी और के हाथ भेजी थी तो खामखा इतना घपला हो गया था। मायाराम नहीं चाहता कि इस बार फिर ऐसा कुछ हो, इसलिए ये जिम्मेदारी इस बार तुम्हें खुद निभानी होगी। क्या करना होगा? उसने खास तौर से कहलवाया है कि ये जहमत आखिरी बार की है। इस बार के बाद वो फिर कभी तुम्हें अपनी सूरत नहीं दिखाएगा। ऐसा था तो वही आकर रकम ले जाता। वो नहीं आ सकता। उसे अभी भी अंदेशा है कि यहाँ की निगरानी हो रही है। वो किसी की निगाहों में नहीं आना चाहता। किसी ने उसे रकम के साथ पकड़वा दिया तो इतनी बड़ी रकम की अपने पास मौजूदगी की जवाबदेही उसके लिए मुश्किल होगी। रकम के मामले में वो तुम्हारा नाम तो लेगा नहीं, या तुम चाहोगी कि वो तुम्हारा नाम ले? नहीं नहीं, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए रकम उसके पास तुम्हें कहीं पहुंचानी होगी। कहाँ? झंडे वालान। उसके सामने रानी झांसी रोड के पास मोतिया खान डंप स्कीम के नाम से जाने जाने वाले इलाके में एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बन रही है। उस बिल्डिंग का नाम इरोज अपार्टमेंट है और इस नाम का बोर्ड उसके सामने लगा हुआ है। बिल्डिंग तेरह मंजिल तक उठ चुकी है और अभी बीस तक जाएगी। आज रात साढ़े नौ बजे उसकी तेरहवीं मंजिल पर मायाराम तुम्हें तुम्हारा इंतजार करता मिलेगा। तेरहवीं मंजिल पर किस लिए? नीचे क्यों नहीं? इमारत के सामने क्यों नहीं? उसे अंदेशा है कि कोई तुम्हारे पीछे लगा लगा वहां पहुंच जाएगा। ऐसा होगा तो इतनी ऊंचाई से ऐसा कोई शख्स उससे छुपा नहीं रहेगा। वो उसे फासले से ही दिखाई दे जाएगा। उसे कोई तुम्हारे पीछे लगा दिखाई दिया तो फिर वो वहां नहीं रुकेगा। वो तुमसे मिले बिना चुपचाप वहां से खिसक जाएगा। बेवकूफ़ी की बात है ये, खामखा एक सीधे साधे काम को उलझाने वाली बात है। मैं क्या कहूँ, उसने जैसा मेरे को बोला मैंने आगे बोल दिया। लेकिन आसान तरीके पर अमल करना चाहती हो तो ऐसा करो, ट्रंक मुझे दे दो, मैं उसे आगे मायाराम तक पहुंचा दूंगा। मुझे कोई ऐतराज नहीं। प्रत्याशा में पंत का दिल जोर से उछला। मेरी मायाराम से इस बाबत बात कराओ। वो कहेगा कि मैं ट्रंक तुम्हें दे दूं तो मैं दे दूंगी। ओह, बात कराओ। नहीं हो सकती। कैसे हो सकती है? मैं रूबरू बात कराने को नहीं कह रही, टेलीफोन पर बात कराओ। नहीं हो सकती। क्यों नहीं हो सकती? वो टेलीफोन पर उपलब्ध नहीं है, वो घर से निकल चुका है। बीच में वो कहाँ जाएगा मुझे नहीं मालूम। अब वो साढ़े नौ बजे इरोज अपार्टमेंट की तेरहवीं मंजिल पर ही पहुंचेगा। मैं वहां जाने से इनकार कर दूं तो तुम मेरे इनकार की उसे कैसे खबर करोगे? कैसे भी नहीं, वो ही ना उम्मीद होकर वापस लौट आएगा। इसलिए भगवान के लिए इनकार न करना, वो भड़क जाएगा। भड़क जाएगा तो कोई ऐसा कदम उठा बैठेगा जो कि तुम्हें बहुत भारी पड़ेगा। अजीब मुसीबत है। संदेशा मैंने दे दिया। पंत एकाएक उठ खड़ा हुआ। अब मैं जाता हूँ, आगे तुम जानो, तुम्हारा काम जाने। मायाराम जाने, उसका काम जाने।
तुम वहां जाके उसे खबर कर दो कि मैं रात के वक्त ऐसी जगह आने को तैयार नहीं। मैं नहीं कर सकता। उसने मुझे उस जगह के करीब भी फटकने से मना किया है। मैं उस्ताद जी को नाराज नहीं कर सकता। मुसीबत का पिटारा है गोली वजना उस्ताद जी। पंत तनिक हंसा और फिर दरवाजे की ओर बढ़ चला। दरवाजा बंद करने की खातिर नीलम उसके पीछे गई। दरवाजा बंद करके वो घूमी तो वहीं थमक कर खड़ी हो गई। ड्राइंग रूम के पिछले दरवाजे की चौखट पर सुमन खड़ी थी। तू तो सोई पड़ी थी, नीलम के मुंह से निकला। अब क्या सोई ही रहती? सुमन बोली, रात तो पड़ रही है। कब जागी? अभी। यहाँ कब से खड़ी है? अभी दो सेकंड पहले आई। ओह, कौन था ये आदमी? कोई नहीं, वही पहले वाला, भाई साहब वाला कोई नहीं। और क्या कोई नया खसम था मेरा? सुमन हंसी। बहुत नुक्ताचीनी करने लगी है आजकल तू। अरे नहीं। सहमति में सिर हिलाती सुमन घूमकर किचन की ओर बढ़ चली। मोतिया खान, वो मनी मन दोहरा रही थी। इरोज अपार्टमेंट्स, तेरहवीं मंजिल, साढ़े नौ बजे। हम्म साढ़े सात से थोड़ी देर पहले सजा धजा मायाराम पंत के कमरे में पहुंचा। पंत उस वक्त कुर्ता पजामा पहने था और पलंग पर अधलेटा सा बैठा टीवी देख रहा था। मायाराम को आया पाकर उसने रिमोट से टीवी ऑफ कर दिया। चल दिए अपने खास ठिकाने। उसकी सज धज देख पंत रंगीन स्वर में बोला, हाँ। मायाराम मुस्कुराया। आज चल, आज तुझे भी लेके चलता हूँ। मुझे भी लेके चलते हो? सिर्फ बीस हजार लगेंगे। लड़की ऐसी चिकनी कि हाथ लगाए मैली हो। शुक्रिया, मैं बीस हजार नहीं खर्च सकता। खर्च सकता नहीं या खर्चना नहीं चाहता, इधर एक ही बात है। बीस हजार पूरी रात की फीस होती है। चल, मैं तेरा दस में काम बनवाता हूँ। दस में क्या मिलता है? दो घंटे की तफरी। परी जैसी लड़की के साथ वो भी कम नहीं होती। तुम्हारी तफरी तुम्हें ही मुबारक हो। अरे पैसे का आनंद न उठाया तो क्या फायदा कमाने का। उस्ताद जी, मुझे चिकनी लड़की नहीं चाहिए। मेरा काम खुरदुरी से ही चल जाता है, जो कि पाँच सौ रुपये लेती है। तू तू पागल है। तू फाइव स्टार होटल के लजीज खाने में और ढाबे के टुकड़ों में फर्क नहीं समझता। फर्क तुम्हें ही मुबारक हो उस्ताद जी। मायाराम हंसा। लिहाजा सुबह ही लौटोगे? पंत सावधान स्वर में बोला, नहीं, जल्द लौट आऊंगा। आज मिनी तफरी का प्रोग्राम है, दस हजार वाला। हाँ, तेरा क्या प्रोग्राम है? मैंने तो होटल से खाना मंगाया है, खाते ही सो जाऊंगा। वजह? आज मूड और तबीयत दोनों खराब है। क्या मंगाया? तंदूरी चिकन, मटर पनीर, नान। घूंट लगाया? अभी नहीं, उसका भी मूड नहीं है आज। उसका तो मूड बराबर है। वो क्या है कि चिकन का इंतजार था। बोतल निकाल, एक पैक मुझे दे। पंत ने सहमति में सिर हिलाया। मायाराम का मिजाज उसकी समझ से परे था।
ऐसा घड़ी में तोला घड़ी में माशा जैसा मिजाज उसने पहले तो कभी नहीं दिखाया था। उसने बोतल निकाल कर दो पैक तैयार किए और मायाराम के साथ चीयर्स बोला। तभी होटल का वेटर एक ट्रे उठाए वहां पहुंचा। उसने ट्रे को उन दोनों के बीच मेज पर रख दिया और उस पर से अखबार हटाकर उसे गुच्छा मुच्छा करके अपने साथ ले गया। सिर्फ एक बोटी? मायाराम तंदूरी चिकन की ओर हाथ बढ़ाता बोला। सारा खा लो उस्ताद जी, और आ जाएगा। वक्त नहीं है, आठ से पहले मुझे निजामुद्दीन पहुंचना है, साढ़े सात बज भी गए हैं। मर्जी तुम्हारी। मायाराम ने सच में ही एक ही बोटी खाई, अपना विस्की का गिलास खाली किया और उठ खड़ा हुआ। मैं छोड़कर आऊं? पंत उठने का उपक्रम करता बोला। नहीं, जरूरत नहीं, मायाराम बोला। टैक्सी तक ही तो जाना है। कभी कभी करीब से टैक्सी नहीं मिलती, मैं छोड़ आता हूँ। चौल के सामने न मिली तो टैक्सी दूर से भी ला दूंगा। लेकिन तेरा खाना कहीं भागा नहीं जा रहा, लौट के खा लूंगा। ठीक है फिर। पंत उसे टैक्सी पर सवार करा के आया। यूं मायाराम को टैक्सी ड्राइवर को निजामुद्दीन चलने के लिए कहते उसने अपने कानों से सुना। बढ़िया। वो वापस लौटा। उसने एक पैग और पिया, खाना खत्म किया और फिर उठकर खड़ा हो गया। तभी वेटर वापस लौटा और खाली ट्रे उठाकर ले गया। तब बड़े इत्मीनान से पंत ने अपने अभियान के लिए तैयार होना शुरू किया। साढ़े आठ बजे नीलम तैयार होने लगी। तब साड़ी की जगह उसने चुस्त सलवार कमीज को तरजीह दी। कहीं जाने की तैयारी है? सुमन ने सहज भाव से पूछा। हाँ, नीलम गंभीरता से बोली। जो काम कल अधूरा रह गया था उसे आज पूरा करना है। यानी कि ट्रंक को फिर कहीं पहुंचना है? हाँ, आज भी ये काम मैं क्यों नहीं कर सकती? क्योंकि कल तू काम को ठीक से नहीं कर सकी थी। अब उन लोगों को तेरे पर ऐतराज है, इसलिए आज ये जिम्मेदारी मुझे भुगतनी पड़ेगी। मैं भी साथ चलूंगी। पागल हुई है, पीछे सूरज के पास कौन रहेगा? ओह, मैं चलती हूँ, सवा दस या बड़ी हद साढ़े दस तक लौट आऊंगी। मशीनी अंदाज से सुमन ने सहमति में सिर हिलाया। नीलम कोठी से बाहर निकली, काली एम्बेसडर पर सवार हुई और फिर उसे ड्राइव करती वहां से रवाना हो गई। सुमन लपक कर टेलीफोन पर पहुंची। उसने एक मोबाइल फोन का नंबर डायल किया। हाँ, तत्काल दूसरी ओर से प्रदीप की आवाज आई। आ जाओ, सुमन व्यग्र भाव से बोली, साथ में एक टैक्सी लेकर आना। प्रदीप, जिसने कि करीबी मार्केट से ही आना था, जहां कि वो सुमन की एसओएस कॉल सुनने के लिए मौजूद था, दो मिनट में कोठी पर पहुंच गया। वो अपनी मोटरसाइकिल पर सवार था और मोटरसाइकिल के पीछे पीछे एक टैक्सी आ रही थी। सुमन उसे सड़क पर खड़ी मिली। प्रदीप एक कोई 28 साल का सुंदर युवक था, एमबीबीएस डॉक्टर था, स्थानीय लोहिया अस्पताल में नौकरी करता था और नौकरी के साथ ही एमडी की तैयारी कर रहा था।
सुमन के बॉयफ्रेंड के तौर पर नीलम भी उसे जानती थी। प्रदीप ने खुद उसे बताया था कि एमडी की पढ़ाई खत्म होते ही वो सुमन से शादी का इरादा रखता था। पीछे बच्चे का ख्याल रखना, सुमन व्यग्र स्वर में बोली। मैं भी साथ चलूं तो? तुम साथ चल सकते होते तो मुझे खुशी होती, लेकिन नीलम की गैर हाजिरी में यहाँ किसी न किसी को बच्चे के पास ठहरना जरूरी है। तू ठहर जा और जो काम तू करने जा रही है वो तू मुझे समझा दे। अब टाइम नहीं, वापस कब लौटेगी? साढ़े दस से पहले, नीलम से पहले मैं चली। मुझे तेरी फिक्र रहेगी। मैं अभी भी कहता हूँ कि उसकी बाकी की बात सुमन ने न सुनी। वो झपट कर टैक्सी में सवार हुई और ड्राइवर से बोली, झंडे वालान, रानी झांसी रोड, जल्दी। टैक्सी तत्काल आगे को दौड़ी। वो नहीं जानती थी कि वो उसी D L one T four nine seven nine number की टैक्सी पर सवार थी जिस पर कि वो पिछले रोज सवार हुई थी। कोई फर्क था तो ये कि टैक्सी में अशरफ की जगह वली मोहम्मद ने ले ली थी और अशरफ पीछे वली के जुड़वा अली मोहम्मद के साथ ठहर गया था। अलबत्ता सुमन का ध्यान इस ओर न गया कि वो कल वाली टैक्सी पर ही सवार थी। चला भी जाता तो कोई फर्क पड़ने वाला नहीं था, क्योंकि तब वली मोहम्मद ही इस जवाब के साथ उसकी जिज्ञासा को शांत कर सकता था कि वो किराए पर चलने वाली टैक्सी थी जिसका कभी इस हाथ तो कभी उस हाथ पहुंच जाना ऐसी आम बात थी जो कि रोज वाकया हो सकती थी। सुमन को क्योंकि नीलम की मंजिल मालूम थी, इसलिए उसके पीछे लगना जरूरी नहीं था। वो रूट भी पकड़ना जरूरी नहीं था जिस पर नीलम कार चलाती आगे बढ़ रही थी। उसकी टैक्सी ने झंडे वालान पहुंचने के लिए राणा प्रताप बाग, अशोक विहार, आनंद पर्वत, रोहतक रोड वाला रूट पकड़ा, जिससे सुमन को उम्मीद थी कि वो नीलम से जल्दी इरोज अपार्टमेंट पहुंच सकती थी, पर ऐसा न हो सका। गंतव्य स्थान तक पहुंचने पर उसने नीलम की काली एम्बेसडर को बनती इमारत से परे रानी झांसी रोड के करीब खड़ी पाया। उस घड़ी वहां मुकम्मल सन्नाटा और अंधेरा था और नीलम का कहीं नामो निशान नहीं मिल रहा था। टैक्सी से उतरकर वो इमारत के करीब पहुंची। तेरह मंजिल तक उठ चुकी उस इमारत में आरसीसी की कॉलम, बीम और छतें ही दिखाई दे रही थी। ग्राउंड फ्लोर के एक पहलू को छोड़कर कहीं कोई पार्टीशन वॉल अभी नहीं बनी थी। इमारत की बाउंड्री वॉल की तामीर अभी नहीं हुई थी, इसलिए उस तक चारों दिशाओं में से किसी भी तरफ से पहुंचा जा सकता था। जो और बात उसने नोट की वो यह थी कि इमारत में सीढ़ियों के दो सेट थे। सीढ़ियों का एक सिलसिला इमारत के फ्रंट में था और दूसरा पिछवाड़े में। लिफ्ट के लिए वेल उठती इमारत के साथ साथ बनता जा रहा था, लेकिन अभी तक लिफ्ट लगी नहीं थी। आसपास कहीं कोई सिक्योरिटी गार्ड, कोई दरबान नहीं दिखाई दे रहा था। नीलम या तो इमारत की तेरहवीं मंजिल पर पहुंच चुकी थी या फिर अभी वो सीढ़ियों पर ही कहीं थी।
हिचकिचाते हुए उसने भी सामने की सीढ़ियों पर पांव डाला और फिर वो दबे पांव सीढ़ियां चढ़ने लगी। ट्रंक उठाए नीलम तेरहवीं मंजिल पर पहुंची। वहां ऐसा सन्नाटा था कि उसे अपनी उखड़ी सांसों की वजह से तेज हुई दिल की धड़कन भी नगाड़े की तरह बजती लग रही थी। वहां के अंधेरे में पैन होती उसकी निगाह अपने सामने फिरी। कहीं कोई नहीं था। कोई है? फिर वो हिम्मत करके बोली। तत्काल एक पिलर के पीछे से एक साया निकला। साय ने दो ही कदम आगे बढ़ाए तो नीलम समझ गई कि वो मायाराम नहीं था। कौन? वो हौसला करके बोली। एन टाइम पर पहुंची, साया बोला। नीलम ने वो आवाज साफ पहचानी। वो पंत नाम का मायाराम का जोड़ीदार था जो दो बार उसके लिए हरकारे का काम कर चुका था। श्रीदत्त पंत? फिर भी उसने पूछा। हरिदत्त, जवाब मिला। हरिदत्त पंत। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम्हारा इंतजार। मायाराम कहाँ है? वो नहीं आया। तुम कैसे आ गए? तुम तो कहते थे कि उसने तुम्हें इस जगह के करीब भी फटकने से मना किया था। मना करने से कोई मना हो जाता है? तुम तो कहते थे कि तुम उसे नाराज नहीं कर सकते थे। वो हंसा। है कहाँ मायाराम? किसी चिकनी जनानी के साथ लेटने गया है, उसकी फीस भर के। बेवकूफ, मुफ्त के माल को छोड़कर फीस भरने जाता है। सामने नौ नगद नहीं दिखाई देते, तेरह उधार की टोह लेने जाता है। क्या बकते हो? वो फिर हंसा। लगता है तुम्हें पहले से मालूम था कि मायाराम यहाँ नहीं आने वाला था। यही समझ लो, तुमने मुझे गलत संदेशा दिया, तुमने धोखे से मुझे यहाँ बुलाया। ऐसा ही है कुछ कुछ। मायाराम तुम्हारी अच्छी खबर लेगा। देखते हैं बीबी कि कौन किसकी खबर लेता है। मैं जाती हूँ। अरे अरे, ऐसे कैसे चली जाएगी? ट्रंक तो देती जा। तुझे किस लिए? क्योंकि मैं यहाँ हूँ और इस घड़ी सिर्फ ट्रंक ही नहीं, तू भी मेरे हवाले है। क्या मत मारी हुई है उस्ताद जी की? दो घंटे के दस हजार भरते हैं, सारी रात के बीस हजार भरते हैं। मेरा काम तो फ्री हो जाएगा। क्या बकता है? सैकड़ों वाला मजा ही चख पाया आज तक, आज जरा हजारों वाला मजा चखूंगा। क्या मतलब है तेरा? ट्रंक नीचे रख और इधर आके ठा करके मेरे कलेजे से लग जा, मतलब अपने आप समझ में आ जाएगा। तो ये इरादे हैं तेरे कमीने? है तो सही कुछ कुछ। वो फिर बड़े अश्लील भाव से हंसा। फिर उसने नीलम की तरफ कदम बढ़ाया। खबरदार, नीलम चिल्लाई, वहीं खड़ा रह। यहाँ ना किसी को तेरी आवाज सुनाई देने वाली है और ना ही तेरी हिमायत को कोई आने वाला है, समझी? तुझे रुपया चाहिए ना?
उसका अब क्या चाहना, वो तो समझ मिल गया। रुपए ने अब यहाँ से कहाँ जाना है? तो तू, तूने भी अब यहाँ से कहाँ जाना है? उसने फिर कदम आगे बढ़ाया। तू पछताएगा, नीलम चेतावनी भरे स्वर में बोली। रमता जोगी क्या पछताएगा? पंत अश्लील हंसी हंसता बोला। बस एक बार, सिर्फ एक बार खुश कर दे, फिर तू अपनी राह लगना, जोगी अपने राह लगेगा। अगर जहन्नुम की राह नहीं लगना चाहता, नीलम एकाएक आतंकित भाव से चिल्लाई, तो वहीं रुक जा, वरना वरना तू क्या करेगी? गोली मार दूंगी। गोली मार देगी? पंत जोर से हंसा। कहती है गोली मार देगी, ठहर जा साली, रुक जा वरना। पंत बगुले की तरह उस पर झपटा। बारह मंजिल पार करने तक सुमन बुरी तरह से हाँफने लगी थी। उसे गारंटी थी कि नीलम ऊपर पहुंच चुकी थी, क्योंकि अब उसे नीलम की आवाज और एक मर्दाना आवाज सुनाई देने लगी थी। आखिरी मंजिल के वो आधे रास्ते में ही थी कि एकाएक एक फायर की आवाज हुई। आवाज सुनते ही सुमन धमक कर खड़ी हो गई। क्या हो रहा था ऊपर? क्या उस शख्स ने जिससे कि नीलम वहां मिलने आई थी, नीलम को गोली मार दी थी? ऐसे में अब वो ऊपर पहुंचती तो उसे भी गोली मारी जा सकती थी। उसने वो अंदेशा झटक कर अपने जहन से निकाला और दौड़कर बाकी की सीढ़ियां भी पार कर गई। आगे अंधेरे में आंखें फाड़ फाड़ कर देखने पर उसे जो नज़ारा दिखाई दिया, उसने उसके छक्के छुड़ा दिए। गोली नीलम ने खाई नहीं थी, मारी थी। उसके हाथ में एक रिवॉल्वर थमी हुई थी, जिसकी नाल में से तब भी धुआं निकल रहा था। उससे कोई छह गज दूर फर्श पर औंधे मुंह एक व्यक्ति पड़ा था, जो कि जाहिर था कि नीलम की चलाई गोली का शिकार हुआ था। सुमन लपक कर नीलम के करीब पहुंची। क्या हुआ? वो आतंकित भाव से बोली। ये ये नीलम ने उससे कहीं अधिक आतंकित भाव से गिरे पड़े व्यक्ति की ओर इशारा किया। आपने इसे शूट कर दिया? हाँ हाँ हाँ। क्यों? ये वो आदमी नहीं जिसे कि मैंने ट्रंक सौंपना था। इसने धोखे से मुझे यहाँ बुलाया था। मेरे से ट्रंक जबरन छीनना चाहता था, मेरी इज्जत पर हाथ डालना चाहता था। जान और माल की हिफाजत के लिए मजबूरन मुझे इस पर गोली चलानी पड़ी। ये है कौन? इसका नाम श्रीदत्त नहीं, हरिदत्त पंत है। ये उस शख्स का जोड़ीदार है जिसे कि मैंने ट्रंक सौंपना था। वो कौन हुआ? उसका नाम मायाराम है, जो कि आपको ब्लैकमेल कर रहा है। नीलम खामोश रही। अब चुप रहने का क्या फायदा दीदी, तकरीबन किस्सा तो मैं पहले से जानती हूँ। कैसे जानती हो? नीलम हैरानी भरे स्वर में बोली। वो एक लंबी कहानी है, घर चलकर सुनाऊंगी। तू तू यहाँ कैसे पहुंच गई? इसका जवाब भी उस लंबी कहानी का हिस्सा है। तूने मेरा पीछा किया था? नहीं। तो फिर तुझे कैसे मालूम था कि मैं कहाँ थी और तूने कहाँ पहुंचना था?
घर चलकर बताऊंगी। आप बताइए, ट्रंक कहाँ गया? मेरे हाथ से छूटकर कहीं गिर गया। गिर गया? रिवॉल्वर संभालने के लिए मुझे ट्रंक छोड़ना पड़ा। अब पता नहीं कहाँ गिर गया। करीब तो कहीं दिखाई दे नहीं रहा। पता नहीं कहाँ गया। फ्लोर पर दीवारें तो कहीं है नहीं। लगता है नीचे कहीं जा गिरा। शायद। आप रिवॉल्वर मुझे दीजिए और चलिए यहाँ से। रिवॉल्वर तुझे दूं? हाँ। क्यों? क्योंकि आपने कुछ नहीं किया है। यहाँ जो कुछ हुआ है मैंने किया है। कल की तरह आज भी मैं ही ट्रंक लेकर यहाँ पहुंची थी। इसने मेरे से, सुना आपने, मेरे से ट्रंक छीनना चाहा था और मेरी मेरी इज्जत लूटने की कोशिश की थी। इसलिए आत्मरक्षा के लिए इस पर गोली मैंने चलाई थी। सुन रही हैं आप, गोली मैंने चलाई थी। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। गोली मैंने पहले यहाँ से हिलिए, ऊपर से कोई आ गया तो बहुत मुश्किल खड़ी हो जाएगी हम दोनों के लिए। पिछवाड़े की सीढ़ियों से चलिए ताकि कोई सामने से ऊपर आ रहा हो तो हमारा उससे आमना सामना न हो। साथ ही उसने उसके हाथ में थमी रिवॉल्वर निकालकर अपने कब्जे में ले ली और उसकी बांह पकड़कर उसे पिछवाड़े की सीढ़ियों की तरफ धकेलना शुरू किया। नीलम उसके साथ खिसकती चली गई। तेरह मंजिल की सीढ़ियां उतरकर वो दोनों नीचे पहुंची। कहीं कोई नहीं था। ट्रंक उन्हें कहीं दिखाई न दिया। कहाँ गया? नीलम के मुंह से निकला। कहीं भी गया, अब उसकी तलाश में यहाँ रुकना खतरे से खाली नहीं। लेकिन चलो। दोनों सड़क पर पहुंची। वो वहां खड़ी काली एम्बेसडर में सवार हुई। नीलम ने तत्काल कार को सड़क पर दौड़ा दिया। वो मॉडल टाउन पहुंची। प्रदीप ने उनके लिए दरवाजा खोला। प्रदीप? नीलम के मुंह से निकला। तुम यहाँ? मैंने बुलाया था, सुमन जल्दी से बोली, सूरज का ख्याल रखने के लिए। यानी कि तेरा पहले से इरादा मेरे पीछे आने का था? हाँ। क्यों? क्योंकि रात की घड़ी एक सुनसान जगह पर एक ब्लैकमेलर से मिलने आपका अकेले जाना मुझे हजम नहीं हुआ था। साथ ले जाने को आप तैयार नहीं थी, इसलिए मुझे आपके पीछे जाना पड़ा। तू क्या जानती है, कैसे जानती है? ये एक लंबी कहानी है, फिर सुनाऊंगी। फिलहाल आप आराम कीजिए, आइए। लगभग जबरदस्ती वो नीलम को उसके बेडरूम में लाई। फिर वो बाहर प्रदीप के पास पहुंची। इन्हें सिडेटिव का इंजेक्शन दे सकते हो? हाँ, प्रदीप बोला। मेरा विजिट बैग मेरी मोटरसाइकिल के बक्से में है, उसमें है सिडेटिव का इंजेक्शन, लेके आओ। लेकिन क्यों? सिडेटिव का इंजेक्शन किस लिए? मेरा दिल गवाही दे रहा है कि पुलिस किसी भी क्षण यहाँ पहुंच सकती है। खामखा? खामखा नहीं, उस ट्रंक की वजह से जिसमें सात लाख के नोट बंद थे और जो पीछे घटना स्थल पर ही कहीं छूट गया है। आज के अखबारों में उस ट्रंक की बहुत पब्लिसिटी हो चुकी है। पुलिस ने अगर वो ट्रंक बरामद कर लिया तो उन्हें ये समझते देर नहीं लगेगी कि उन्हें कहाँ पहुंचना था। ओह, सिडेटिव के हवाले होने की वजह से ये आज रात पुलिस को कोई बयान नहीं दे पाएंगी।
कल दोपहर तक भी नहीं दे पाएंगी। गुड, होश में आने पर हो सकता है कि अपनी झंडे वालान वाली विजिट इन्हें एक सपना ही लगे। वो सब तो ठीक है, लेकिन तुम कत्ल का इल्जाम अपने सिर क्यों ले रही हो? इनकी तरफ से फोकस हटाने के लिए। शहीद हो रही हो? मुझे कोई ऐतराज नहीं। इस परिवार के मेरे ऊपर बहुत एहसान है, मैं इनके लिए कुछ भी कर सकती हूँ। तुम जज्बाती हो रही हो। बहस छोड़ो, जाके अपना बैग लेकर आओ। प्रदीप मोटरसाइकिल में से अपना विजिट बैग निकाल कर लाया। फिर नीलम की नानुकुर के बावजूद उसने उसे तगड़ा इंजेक्शन दे दिया। फिर दोनों बाहर बैठक में आ गए। गोली इन्होंने तुम्हारे सामने चलाई थी? प्रदीप ने पूछा। मैंने दीदी को रिवॉल्वर का घोड़ा खींचते तो नहीं देखा था, लेकिन गोली की आवाज़ सुनने के मुश्किल से पंद्रह सेकंड बाद जब मैं तेरहवीं मंजिल पर पहुंची तो धुआं उगलती रिवॉल्वर मैंने दीदी के हाथ में देखी थी और वो वो आदमी औंधे मुंह फर्श पर गिरा पड़ा था। अब बताओ, गोली दीदी के सिवाय किसी और ने चलाई कैसे हो सकती थी? और तो कोई वहां था ही नहीं। ऊपर से दीदी ने खुद अपनी जुबानी कबूल किया था कि क्योंकि वो आदमी जोर जबरदस्ती पर उतर आया था, इसलिए मजबूरन उन्हें उस पर गोली चलानी पड़ी थी। इस बात की क्या गारंटी है कि वो मर ही गया था? गोली खाकर मरते ही हैं लोग। जरूरी नहीं, क्या पता गोली उसके किसी घातक स्थल पर न लगी हो, क्या पता गोली उसके कंधे वंधे पर लगी हो। क्या कहना चाहते हो? तुमने या नीलम ने इस बात की तस्दीक तो की नहीं होगी कि वो सच में मर गया था। वो औंधे मुंह फर्श पर पड़ा था, कोई हिलडुल नहीं थी उसके जिस्म में, मर ही गया होगा। शायद ना मरा हो, शायद घायल अवस्था में वो अभी भी वहां पड़ा हो और तिल तिल करके मर रहा हो। फिर पूछ रही हूँ, क्या कहना चाहते हो? जब तक कि इस बात की तस्दीक न हो जाए कि वो मर चुका है, उसका खून अपने सिर लेना बेवकूफ़ी है। क्या पता वो मामूली घायल हुआ हो और तुम लोगों के वहां से लौट आने के बाद अपना घायल अंग संभाले वो भी उठकर चल दिया हो। ऐसा हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता? होने को तो ये भी हो सकता है कि गोली उसे लगी ही ना हो। वापसी में इस बाबत मैंने दीदी से बहुत सवाल किए थे। वो कहती है कि गोली उसे निश्चित रूप से लगी थी। गोली लगने पर ही उसने अपने कलेजा थामा था और औंधे मुंह दीदी के सामने फर्श पर गिरा था। फिर तो मैं अपनी पहली वाली बात ही दोहराता हूँ कि शायद गोली लगने से वो मरा ना हो। वो सोचने लगी। तुम्हारा कत्ल का इल्जाम अपने सिर लेना मूर्खता है, क्योंकि अभी ये स्थापित नहीं हुआ है कि कत्ल हुआ है। गोली तो उसे जरूर लगी थी, जहां तक मैं समझती हूँ। इरादाई कत्ल भी कत्ल जितना ही गंभीर अपराध होता है। वो ब्लैकमेलर है, अगर वो सिर्फ घायल हुआ है तो वो ही इस बाबत अपनी जुबान खोलना पसंद नहीं करेगा। कोई ब्लैकमेलर पुलिस का पचड़ा नहीं चाहता, समझी? हाँ, यही बात नीलम को भी समझाई जानी चाहिए थी। तूने नाहक उसे सेडेटिव का इंजेक्शन दिलवाया। अब समझा देंगे।
हाँ, उसे समझाना होगा कि वो जानती है कि उसने गोली चलाई थी, लेकिन गोली घातक निकली थी, ये वो नहीं जानती, ये तुम भी नहीं जानती हो, इसलिए जज्बाती होकर बढ़ बढ़ के मत बोलो, नाहक शहीद होने की कोशिश मत करो। सुमन खामोश रही। अब उसकी सूरत पर उलझन के भाव दिखाई देने लगे थे। मुझे मौकाए वारदात का पता ठीक से समझाओ। क्यों? सुमन सख्त पकाई सी बोली। मैं वहां होके आता हूँ। अगर नीलम की चलाई गोली घातक साबित हुई थी तो उसकी लाश अभी भी वहां पड़ी होगी। अगर वो वहां घायल अवस्था में पड़ा पाया गया तो तो मैं चुपचाप उसके लिए मेडिकल एड का बंदोबस्त कर दूंगा। उसकी जान बच गई तो फिर ये कम से कम कत्ल का केस नहीं होगा। कहीं लेने के देने न पड़ जाए। कुछ नहीं होगा, दिन चढ़े तक उसकी किसी को खबर नहीं लगने वाली। वो वहां न हुआ तो तो इसका मतलब होगा कि वो मामूली तौर पर घायल हुआ था और बाद में खुद ही उठकर चल दिया था। ओह, मैं वहां ट्रंक तलाश करने की भी कोशिश करूंगा। ट्रंक मेरे हाथ लग गया तो फिर नीलम की तरफ या तुम्हारी तरफ कोई उंगली नहीं उठेगी। गुड, ट्रंक वहीं होगा। अंधेरे में हमें वो दिखाई नहीं दिया होगा। फिर हमें वहां से खिसकने की भी जल्दी थी। मेरे विजिट बैग में टॉर्च हमेशा रहती है, मैं टॉर्च साथ लेकर जाऊंगा। अब पता बोलो। सुमन ने न सिर्फ पता बताया, उसे वहां तक पहुंचने का रूट भी समझाया। पुलिस कंट्रोल रूम में हंड्रेड डायल किए जाने पर जवाब में बजने वाले कई टेलीफोन थे। उनमें ऑटोमेटिक स्विच ओवर की ऐसी व्यवस्था थी कि एक फ़ोन बिजी होने पर इनकमिंग कॉल दूसरे पर ट्रांसफ़र हो जाती थी, दूसरा बिजी होने पर तीसरा बजने लगता था, फिर चौथा, पांचवा, छठा, कोई भी फ़ोन अपनी तरतीब के हिसाब से बजने लगता था। यूं हंड्रेड नंबर के जरिए पुलिस तक पहुंचने के इच्छुक लोगों को अमूमन कभी बिजी टोन नहीं मिलती थी। हंड्रेड नंबर बजा तो ड्यूटी पर तैनात एक हवलदार ने बजता फोन उठाया। हेलो, वो बोला। पुलिस कंट्रोल रूम? दूसरी ओर से पूछा गया। हाँ बोलिए। मैं आपको एक गंभीर वारदात की खबर देना चाहता हूँ। जो मैं कहूँ उसे गौर से सुनिएगा, मैं कोई बात दोहराऊंगा नहीं। पहले अपना नाम बोलो और ये बताओ कि फ़ोन कहाँ से कर रहे हो। रानी झांसी रोड के करीब मोतिया खान डंप स्कीम में इरोज अपार्टमेंट नाम की एक मल्टी स्टोरी बिल्डिंग बन रही है। उसकी तेरहवीं मंजिल पर हरिदत्त पंत नाम के एक आदमी की लाश पड़ी है। लाश पड़ी है? क्या हुआ उसे? सुनते रहिए, बीच में मत टोकिए। लेकिन तुम? मरने वाला एक जरायम पेशा आदमी है जिसके पीछे जुर्मी का लेखा जोखा आपके रिकॉर्ड में जरूर होगा। कश्मीरी गेट की हसन मंजिल नाम की एक चौल जैसी इमारत के एक पोर्शन में वो रहता है। उसी चौल के सात नंबर पोर्शन में काशीनाथ नाम का एक शख्स रहता है जो कि मरने वाले की जिंदगी में उसका जिगरी था। वो भी नॉन हिस्ट्री शीटर है, इसलिए मरने वाले से उसकी चोर चोर मौसेरे भाई जैसी साठगांठ थी।
कत्ल की बाबत आपका काशीनाथ से सवाल करना काफी कारआमद हो सकता है। कत्ल इस इस काशीनाथ ने किया है? जाके दरियाफ्त कीजिए। कत्ल की नौबत क्यों आई? अच्छा सवाल है। जाके काशीनाथ के दर्शन कीजिए, शायद वो इसका बेहतर जवाब दे सके। लेकिन नमस्ते। लाइन कट गई। नीलम की एम्बेसडर कार चलाता प्रदीप रानी झांसी रोड पहुंचा। उसने कार सड़क पर ही खड़ी कर दी और एक खोजपूर्ण निगाह इरोज अपार्टमेंट की बनती इमारत पर दौड़ाई। कहीं कोई नहीं था, उधर मुकम्मल सन्नाटा था। गुड। सड़क छोड़कर उसने मैदान में कदम रखा और खामोशी से इमारत की तरफ बढ़ा। ट्रंक मिल गया, वो मन ही मन बोला, तो लाश ही गायब कर दूंगा। फिर कोई सात जन्म ये स्थापित नहीं कर पाएगा कि वहां कोई कत्ल की वारदात हुई थी। अच्छा था कि वो बड़ी गाड़ी लेकर आया था। लाश को एम्बेसडर में ढोना आसान था। वो उसे जमुना के किसी उजाड़ पुल पर, जैसे शांतिवन के पीछे बने पोंटून के पुल पर ले जा सकता था और लाश को जमुना में फेंक सकता था। नदी की बहती धारा के साथ लाश कहीं की कहीं पहुंच जाती। लाश जब तक पकड़ में आती तब तक हुलिया शिनाख्त के काबिल न बचता। सामने की सीढ़ियों से वो इमारत में दाखिल हुआ। खामोशी से सीढ़ियों पर कदम रखता आखिरकार वो तेरहवीं मंजिल पर पहुंचा। उसने जेब से टॉर्च निकालकर जलाई और उसकी रोशनी को सावधानी से फर्श पर इधर-उधर घुमाया। एक स्थान पर पहुंचकर रोशनी का दायरा ठिठका। वो शख्स वहां मौजूद था। रोशनी के दायरे को उस पर केंद्रित किए प्रदीप उसके करीब पहुंचा। उसने झुककर उसका मुआयना किया। सुमन के कथनानुसार वो गोली खाकर मुंह के बल गिरा था, लेकिन लाश तब अपने एक पहलू के बल पड़ी थी। गोली उसकी छाती में ऐन दिल के ऊपर लगी थी। वो खुद डॉक्टर था, इसलिए जानता था कि यूं गोली लगने पर तत्काल मृत्यु निश्चित होती थी। यानी कि अब निश्चित रूप से वो कत्ल का मामला था। अब उसने सामने पहाड़ जैसा काम था। उसने लाश को तेरह मंजिल नीचे ग्राउंड फ्लोर तक ढोना था। जबड़े भींचे दृढ़ता से उसने लाश की तरफ हाथ बढ़ाया। तभी सड़क की दिशा में कहीं किसी वाहन के हेडलाइट्स की तीखी कौंध हुई। उसने तत्काल टॉर्च का स्विच ऑफ कर दिया और आंखें फाड़ फाड़ कर उधर देखा। पुलिस की एक जीप इमारत की तरफ बढ़ रही थी। वो घबरा गया। एकाएक पुलिस कैसे पहुंच गई वहां? कैसे भी पहुंची, बहरहाल उसका वाहन लाश के साथ पकड़ा जाना उसके लिए भारी दुश्वारी का बायस बन सकता था। जीप इमारत के ऐन सामने आकर रुकी। वो लाश के करीब से हटा और पिछवाड़े की सीढ़ियों की तरफ लपका। पुलिस और पांच मिनट बाद आती तो वे लाश समेत पुलिस की गिरफ्त में होता। बच गए। सीढ़ियां उतरता वो मन ही मन बोला।
तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।
और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि यह वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद।